तो अभी बज रहे हैं सुबा के साथ और मैं नहा कर आ चुकी हूँ और मेरी पूजा की प्रपेशन है वो लगबग हो चुकी है तो और मैं यहाँ पर पाहल पहन रही हूँ तो हलो एवरीबन वेल्कम बेक्टो माई चैनल आई होप यूजा की तक देखेगा वीडियो के बीच बीच में मैं आपको बहुत सारी इन्फोमेशन देने वाली हूँ लाइटिंग कम जादा हो रही है बार बार तो उन दोनों को पीच पीच में देखते हैं मैं साथ साथ में पूजा की प्रिप्रेशन भी करती जा रहे थी और साथ में बच्चों को भी हैंडल करना होता है तो वो भी हो रहा था तो अभी यहाँ पर मैं बना रही हूँ चौक आप लोग इसे रंगोली भी बोल सकते हैं बढ़ यह आटे हल्दी और चावल से बनती है यहाँ पर इस वीडियो में मैंने जो वाइस डाली है वाद में डाली है पीच पीच में मैं आप से बात नहीं कर पाई थी क्योंकि जो मेरे घर के जो पास वाला घर है माँ पर कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा था तो दिन भर काफी आवाजे आ रही थी तो उस शोर की वज़े से मैंने बाद में इसमें वाइस डाली है तो अब मैं यहाँ पर लगाने जा रही हूँ आलता और आलता के लिए मैंने पाउडर फॉर्म वाला आलता लिया है और उसमें पानी डाल के मिक्स किया है और आपने मेरे चैनल पर आलता डिजाइन के कई वीडियो देखे होंगे अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैं स्क्रीन पर अभी मेंशन कर रही हूँ इन सारे वीडियो के लिंक में आपको डिस्क्रीशन में दे दूँगी अगर आप आलता डिजाइन के वीडियो देखना चाहते हैं तो वहाँ से चेक कर सकते हैं जब भी आप आलता लगाएं तो फ्लोर पर कपड़ा पिछा कर ही लगाएं जिसे कि आपका जो आलता का जो कलर है वो फ्लोर पर नहीं लगेगा तो मुझे कमेट करके ज़रूर पिताएगा मिरे या आलता डिजाइन आपको कैसा लगाए वैसे तो मैंने आज बहुत ही सिंपल आलता डिजाइन लगाया है जाहतर मैं बहुत आच्छे से आलता डिजाइन बनाती हूँ आज थोड़ा टाइम कम था और मुझे लेट हो गया था टाइम कम था वो तो एक बहाना था बट अगर हस्बेंड होते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है इस अब करना अभी वो नहीं थे तो मैंने बस थोड़ा थोड़ा ऐसे ही आलता लगा लिए और रेड़ी हो गई थी बस वैसे तो मेरी ये पूजा एट थर्टी तक कम्प्लीट हो जाती है क्योंकि मेरे हस्बेंड आफिस जाते हैं उनके जाने से पहले में पूजा कर लेती थी और उसके लिए मुझे सुबह पांच बजे उटके सारी प्रपेशन करनी होती थी तो इस बार तो मैं अपनी ममी के घर पे हूँ और वो यहां पर नहीं है मेरे साथ में तो उनके बिना ही मैं पूजा कर रहे हूँ अभी मैं उनको वीडियो कॉल करूंगे और साथ में मैं आपको भी दिखाऊंगी कि मैंने ये पूजा कैसे की है तो ये पूरी पूजा मेरी वीडियो कॉल पे होने वाली है उनके साथ तो ये मेरे चैनल पर मेरा first vlog है तो मुझे comment करके जरूर बताएगा कि आपको मेरा first vlog कैसा लगा है यहाँ पर मैं आपको अपने blouse का design दिखा रही हूँ अगर आप चाहें तो इस टाइप का blouse सिलवा सकते हैं और अपने blouse collection का जो वीडियो है मैं बहुत जल्दे आपके लिए लेके आने वाली हूँ तो अभी यहाँ पर मैं ready हो चुकी हूँ और ready होने के पाथ जो बाकी पूजा की preparation है वो मैं यहाँ पर कर रही हूँ और पूरा preparation को complete करने के बाद हम यहाँ पर पूजा करेंगे फिर थोड़ी दिर में आप और रूम के साइड में आप देख रहे हैं मेरे tripod बाकी सारा कच्रा मैंने एक साथ इखटा किया हूँ बाद में मैं अभी इसको भी clean करूँगी क्योंकि उसके बाद मैं वीडियो शूट करूँगी अभी फिलाल मैं अपको preparation से पहले करूम दिखा रही हूं उसके बाद पूरा decoration के बाद करूम मैं आपको दिखाऊंगी यहां पर मैं आपको अपना लुक दिखा रही हूँ बहुत ही सिंपल रेडी हुई हूँ वैसे तो मैं काफी कुछ जब यह होते हैं तो काफी अच्छे से रेडी होती हूँ क्योंकि इस पूजा में काफी अच्छे से रेडी होना हुथा बिल्कुल दुलन के जैसे तो मैंने यहां पर नतिया मांग्टी का कुछ भी वेर नहीं किया है और जस्ट मैंने यहां पर अभी सर पे डुपट्टा ले लिया है तो अब मैं करने जा रही हूँ पूजा स्टार् अब यहां पर अपना दिया जला लिया है और जलाने के बाद मैं यहां पर यलो कलर की जील लूँगी और उससे मैं जो धागाय गले में पहने वाला पीले रंका वो बनाऊंगी इस पेशली यह दोनों पूजा जो वटसावितरी की पूजा होती है और जो करवा चोथ की शूचे का सुफिया जाते हैं उस सबकी जो पिच्चस के अजिए पैस बीच में विडियो के में जलाका ॥ि क्क अण तो आगर वो लोगो यह देखना चाहते हैं तो यहां से चेक कर शकते हैं car प्रेशन बॉक्से लुक्से लुक्से. प्रेशन बॉक्से लुक्से लुक्से. प्रेशन बॉक्से लुक्से. प्रेशन बॉक्से. प्रेशन बॉक्से. तो मेरी पूझा लगबख कंप्लीट होने जा रही है. अब मैं हजबन को वीडियो कॉल करूँगे और वीडियो कॉल पे वो आएंगे. तो बाकी फिर आप वीडियो में देख सकते हैं आगे मैं क्या करने जा रही हूँ. तो जैसे ही वीडियो कॉल स्टार्ट हुआ और मैंने पूझा स्टार्ट करी और वो मस्ती करना शुरू कर दिये. और मुझे यहाँ पर वो बोल रहे थे कि कि ये वाली सबजी कैसे बनती है और ये मैं कैसे बनाओ मैंने कर नहीं आप पहले पूछ ही लो कि ये कैसे बनता है वो कैसे बनता है पूजा तो हम बाद में कर लेंगे तो यहाँ पर हम लोगों की बाते शुरू हो गई थी और जब मैं पूजा कर रहे थी बीच में कुछ ना कुछ बोल बोल के वो मुझे हसाए जाते जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं तो मैंने का ये लो रजगुला आप देख सकते हैं मैंने का वहाँ से लेकर अपने आप कुछ खा लीजिएगा तो यहाँ पर उन्होंनों फिर से थोड़ी सी मस्ची शुरू कर दिये तो अभी मैं यहाँ पर थोड़ी सी वीडियो कॉल पर उनसे बात करूँगी तो यहाँ पर हम दोनों की बाते चल रहे हैं और अपने पूजा का जो वीव है वो भी मैंने उनको दिखा दिया है तो अभी आप जो मेरे टैबलेट मेरे हाथ में देख रहे हैं स्क्रीन पर जो पिच्चर है यह वही टैबलेट है और इसका वीडियो भी मैंने बनाया है काफी अच्छा टैबलेट है अराउंड दो महिने हो चुके है इसको यूज करते करते मुझे अगर आप यह वीडियो देखना चाहते हैं तो इसका लिंक में आपको नीचे description box में और उपर आई बटन में भी देदूंगी आप यह वीडियो देख सकते हैं तो अब मैं यहां पर आपको अपनी साड़ी का जो फाइनल लोक है वो दिखा रहे हूँ इस तरीके से मैंने ब्लू ब्लाउज के साथ यह जो इस पिंक कलर की साड़ी है इसको पेर किया है मर्जंटा कलर की और गोल्डन डुपटा लिया है सर पे इससे पहले भी मैंने अपने चैनल पर साड़ी रेपिंग के कई वीडियो बनाए है तो इन वीडियो के पिच्चर्स में आपको स्क्रीन पर दे दूँगी और लिंक आपको डिस्क्रिक्टिक्टिन में मिल जाएंगे अगर आपको वीडियो देखना चाहते हैं मैं जाएतर साड़ी के साथ वाला जो ब्लाउस है उसको पेर नहीं करती हूँ जो कंट्रास में ब्लाउस होता है मैं आलक से बनवाती हूँ और उन्हीं ब्लाउस को पेर करती हूँ जो पूजा की जो आखरी प्रक्रिया है उसको कंप्लीट कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर मैं मत्था टेक कर अशिरवात दे लूँगी कि जो भी मेरे से गलती हुई हो मुझे जैसी भी पूजा करने आती मैंने वैसी कर ली है और इस टाइम व्लॉक्डाउन में जो भी अविलेबल हुआ है उसी से मैंने पूजा को कंपलीट किया है मेरे चैनल का यह फर्स व्लॉक है मुझे पता है अभी काफी सारी कमिया है इस व्लॉक में बट धीरे धीरे वीडियो बनाते बनाते या व्लॉक बनाते बनाते यह कमिया को मैं जरूर दूर करूँगी तो मुझे comment करके जरूरू पिताएगा मेरा ये first vlog video आपको कैसा लगा है अगर आप आगे भी और vlog देखना चाते हैं तो comment section में लिख सकते हैं बट अब जो मैं next vlog आपके साथ share करूँगी तो उसमें मैं बहुत सारे tips and tricks आपके साथ share करूँगी बीच बीच में जो कि मैं use करती हूँ तो मेरे हाथ वट सावेतरी की पूझा इसी तरीके से होती है आप भी comment करके बता सकते हैं कि आपके घर में भी इसी टाइप की पूझा होती है या आप और कुछ अलग तरीके से करते हैं तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर end करते हैं स्वस्त रहिए मुष्त रहिए और मेड़े वीडियो देखते रहिए तो अगर वीडियो अच्छा लागाओ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेकर थाइंक्यू सो मच और वाचिंग मैं वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाई